असलाम उलिक्म वियर्स आई होप आप लोग ठीक होंगे आटोकेट के आज की इस विडियो में हम कुछ हैचिंग के बारे में बात करेंगे कि हैज में हम ओरिजन पॉइंट यानि जो हैज का स्टार्ट पॉइंट है वो किस तरह चेंज कर सकते हैं और अगर हमारे पास कोई है है जिसका बाउंटरी हम से डिलीट हो गई है या जो हमको ट्राइंग मिली है उसमें उसकी बाउंटरी नहीं है तो वो बाउंटरी हम किस तरह दुबारा करियेट कर सकते हैं और उसको किस तरह हैच के साथ एसूसियेट कर सकते हैं तो यहां पे यह देखे मेरे पास एक वाल brick show रहा है अब हमने इस origin point को change करना है ताके हमको जो फस्ट layer है उसमें ये full brick जो है वो show हो उसके लिए आप अपने hedge को select करेंगे जैसे ही hedge को select करेंगे जो आपके पास hedge editor का contextual ribbon आया है इसमें ये option है आपके पास set origin इस पे click करेंगे अब हमको message आ रहा है कि select object कि जो भी आपने origin रखना है वो select करें तो मैं shift press करके right click करता हूँ snap on करने के लिए यहां से मैं end point का snap लेके ये corner मेरा start point है तो मैं यहां पे click कर देता हूँ देखें जैसे ही मैं यहां पे click करूँगा मेरा hedge change हो जाएगा देखें मैंने click किया है अब देखें मेरे पास यह जो first player है यह complete fix की आ गई है इसी तरह आपके पास कोई भी चीज़ है आपके पास elevation है कुछी floor में कर रहे हैं तो आप उसको change कर सकते हैं जिस भी origin से आप start करना चाहें दूसरी चीज़ यहां पे यह देखें एक circle है इसको मैंने hedge किया हुए है अगर इसमें select करके circle को मैं change करता हूँ देखें hedge भी उसके साथ change हो रहा है क्यों यह hedge इसके साथ associative है अब अगर मैंने देखें इसको select किया है और मैं इसको delete कर देता हूँ अब हमारे पास यह hedge है अगर इसको select करें तो यह देखें एक boundary show रही है लेकन यहां पे actual में boundary नहीं है अब हमने इस boundary को restore करना है देखें मैंने इसको select किया है right click और यहां पे option है generate boundary इसके मैं क्लिक करता हूँ यह देखें boundary जो है वो restore हो गई है लेकन अब अगर मैं इसको circle को select करके इसको change करता हूँ तो देखे circle तो change हो गया है लेकन हमारी जो hatching है वो change नहीं हुई तो इसके लिए अगर आपको associative boundary चाहिए आप अपने hatch को select करें right click और यहां से hatch edit में आपने जाना है यह hatch edit का option है इस पे click करेंगे तो यह एक dialogue box हमारे समने आ जाएगा यहां पे देखें यह हमारे पास option है recreate boundary इसको यहां से select करेंगे select करने के बाद आपके पास option आ रहा है यह आपको region चाहिए यह polyline चाहिए तो recommended जो है वो polyline है लेकन आप अपनी choice के हिसाब से region भी select कर सकते हैं polyline मैं इसको enter करता हूँ यह देखें select हो गया उसके बाद यहां पे message आ रहा है अब associate hatch with new boundary yes or no हमें यह associative चाहिए yes के लिए by default y selected है अगर आपने नहीं करना तो आप no select कर सकते हैं लेकन मुझे यह associative चाहिए मैं y लिखके enter कर देता हूँ यह dialogue works फिर open हो गया है इसको ok कर देंगे यह देखे boundary हमारी create हो गई है अब अगर मैं इससे select करके change करता हूँ यह देखे मेरा hatch भी जो है उसके साथ change हो रहा है क्योंकि अब यह boundary के साथ associative है तो यह था आज का छोटा सा वीडियो आपके लिए helpful होगा तो next वीडियो था के ल हुआ है झाल झाल